दोस्तों, आपका स्वागत है सागर टेक शो के एक नए एपिसोड में। सागर भाई आज क्या कर रहे हैं? सागर भाई बना रहे हैं आज एक सर्वर, और सर्वर कोई ऐसा वैसा सर्वर नहीं, आज मैं बना रहा हूं चार टेराबाइट का सर्वर, वो भी बहुत कम कीमत में। नेटवर्क अटैच्ड सर्वर बनाने लग रहे हैं आज हम। कैसे बनाया देख सकते हो आप गाइस, ये मेरा सर्वर है, सर्वर है परफेक्टली अप एंड रनिंग। और ये कैसे एक स्क्रीन वाला सर्वर कैसे बनाया, यहां पर ये दिखा रहा है स्टेटस पूरे सर्वर का। अगर आप पास आके दिखाएं सो ये अपनी आईपी एड्रेस भी दिखा रहा है, चले जाइए। सो ये अपनी आईपी एड्रेस दिखा रहा है। तो भाई ये बना कैसे है, पहले इसके पूरे उसकी हमने इंजीनियरिंग आपको समझाएंगे। गाइस यहां पर एक रास्पबेरी पाई लग रहा है जो कि तीन इंच की, साढ़े तीन इंच की स्क्रीन के साथ लग रहा है। ये आप जानते होंगे, इससे आप पहले भी मिल चुके होंगे। पीछे यहां पर एक हार्ड डिस्क लग रही है जो कि एक माईबुक नाम की वेस्टर्न डिजिटल की एक माईबुक आती है, ऐसी बहुत सारी पोर्टेबल हार्ड डिस्क आती है। सो ये चार टेराबाइट की है, इसके अंदर एक बहुत बड़ी हार्ड डिस्क है, एक फैन है। इसको और डिटेल में देखना चाहते हो तो आप Cyber Sagar पर जाकर जाओ और देख लो। Cyber Sagar सब्सक्राइब नहीं किया क्या? अरे जाओ सब्सक्राइब करो, मेरा दूसरा चैनल है। सो यहां पर ये मैंने अटैच किया हुआ है, ये इसका वायर मतलब ये रास्पबेरी पाई से जुड़ी हुई है, इसको एक्सटर्नल बारह वोल्ट की पावर मिल रही है इस हार्ड डिस्क को, और यहां पर इसको पावर मिल रही है रास्पबेरी पाई को। और ऐसे ये सर्वर है। ध्यान दें कि इस सर्वर में कोई भी केबल अटैच्ड नहीं है, ये वायरलेस सर्वर है, इसको आप रूम में कहीं भी रख सकते हो। अगर घरों में आपके वायरिंग नहीं डली हुई है लैन की, इंटरनेट की, तो इसे आप घर के किसी भी कोने में जस्ट उसको ऐसे रख दीजिए और इसके अंदर चार टेराबाइट डेटा आप स्टोर करके रख सकते हैं और अपने घर के किसी भी डिवाइस से उसको एक्सेस कर सकते हैं। जैसे आपके फोन में अगर बिल्कुल भी स्टोरेज नहीं है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें डेटा स्टोर कीजिए, इससे रीड कीजिए, इसमें कोई फाइल डाल दीजिए और घर का हर सदस्य उस फाइल को प्ले कर सकता है। सो ये एक नेटवर्क अटैच्ड सर्वर है। ये मैंने इसकी फंक्शनैलिटी बताई। अब मैंने ये किया कैसे? सबसे पहले मैंने रास्पबेरी पाई में ओपन मीडिया वॉल्ट नाम की एक स्क्रिप्ट है उसे इंस्टॉल किया। उसको इंस्टॉल करने से पहले मुझे रास्पबेरी पाई लाइट इंस्टॉल करना पड़ा, जो कि दो सौ पिछहत्तर एमबी की एक फाइल होती है, जिसे विन थर्टी टू डिस्क इमेजर से राइट करके देन आप डायरेक्टली उस एसडी कार्ड को अपने रास्पबेरी पाई पे लगा लीजिए। यहां पर मैंने लगाई साढ़े तीन इंच की स्क्रीन, जो कि आप देख सकते हैं। देन एलसीडी शो नाम की एक स्क्रिप्ट आती है, उसको मैंने गिटहब से डाउनलोड किया, एग्जीक्यूट किया और एलसीडी थर्टी टू डैश शो करके मैंने एंटर करके ये एलसीडी को शो कर दिया। सो यहां पर जब मैंने स्क्रिप्ट रन की, जो कि हमारी ओपन मीडिया वॉल्ट वाली है, उससे मैंने उसको कॉन्फ़िगर कर लिया, फाइल शेयर कर लिया और यहां पर मैंने ये इसके साथ एक हार्ड डिस्क अटैच कर दी। अब ये अप एंड रनिंग है। यहां पर मैं जो प्रोटोकॉल इस्तेमाल कर रहा हूं, बेसिकली यहां पर आप दो प्रोटोकॉल इस्तेमाल कर सकते हो। The first one is FTP, file transfer protocol, जो कि बहुत वाइडली यूज होता है। दूसरा है SMB, Server message block, जो कि माइक्रोसॉफ्ट विंडोज का खुद का एक प्रोटोकॉल है, जो कि फाइल शेयरिंग, डिवाइस शेयरिंग में, इंटरनल नेटवर्क में इस्तेमाल होता है। सो, इस सेटअप में हम एसएमबी का इस्तेमाल कर रहे हैं और जैसे कि आप देख सकते हो ये अप एंड रनिंग है। इसके अंदर की फाइल हम किसी भी एक डिवाइस से एक्सेस कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये वायरलेस डिवाइस है, इसमें वायर लग रहा है जो कि ये स्क्रीन पे शो होने के लिए लग रहा है ताकि अच्छा लगे। मैं चाहूँ तो इसे अनप्लग कर सकता हूँ और आप देख सकते हो ये कंप्लीटली एक वायरलेस, कोई वायर नहीं है इसमें, राइट। अब यहां पर अगर मैं चाहूं, जैसे यहां पर मेरा माई सर्वर है, इसको अगर मैं टैप करूं तो यहां पर एक विंडो खुल गई। अब मैं यहां माई बुक पे जाता हूं जो कि मेरी ये माई बुक है, और यहां की आराम से अपनी फोटो एक्सेस कर सकता हूं। देख सकते हो आप, ये फोटो इससे एक्सेस हो रही है। ये वायरलेस है, बिल्कुल वायर से अटैच नहीं है, बट ये मेरे नेटवर्क से जुड़ा हुआ है और ये भी मेरे सेम नेटवर्क से जुड़ा हुआ है। सो बेसिकली ये नेटवर्क अटैच सर्वर बहुत मजे से काम कर रहा है। यहां पर अब मेरे लैपटॉप में अगर बिल्कुल स्टोरेज नहीं बचा हुआ है, तब भी मेरे पास एक सर्वर है, तो मेरे पूरे घर के जितने भी डिवाइस हैं उन सबको चार टेराबाइट का स्टोरेज मिल गया। इस चीज को बनाने के लिए लोग लाखों लेते हैं, लाखों देते हैं, बहुत पैसा लगता है। अब बहुत कम कीमत में आप इसको बना सकते हैं। गाइज यहां पर काफी पैसा लगा है इसमें, लेकिन आप चाहें तो बहुत सस्ता भी बना सकते हैं। वो कैसे? आप इस बड़ी हार्ड डिस्क के बदले एक पेन ड्राइव इस्तेमाल कर सकते हैं वन ट्वेंटी एट जीबी की, एक रास्पबेरी पाई इस्तेमाल कर सकते हैं विदाउट स्क्रीन, सो आपको बहुत सस्ता पड़ जाएगा। तीन चार हजार का रास्पबेरी पाई आ जाएगा और एक पेन ड्राइव आ जाएगी हजार रुपए की, तो चार हजार, साढ़े चार हजार रुपए में आप एक नेटवर्क अटैच्ड सर्वर बना लोगे और कहीं भी उसे प्लेस करो और गाइज एंजॉय करो। इसके डिटेल में वीडियो देखना चाहते हो, इसकी पूरी फंक्शनैलिटी, पूरी डिटेल जानना चाहते हो, ये कैसे काम करता है, क्या होता है, तो मैं Cyber Sagar पे एक डिटेल्ड वीडियो बना दूंगा, वहां पर आप देख लेना। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो और मुझे बताओ गाइज, आपको ये मेरी इंजीनियरिंग थोड़ा पास आके दिखाओ, ये जो मेरा प्रोडक्ट है ये कैसा लगा। अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Cyber Sagar पे आएगी इसकी डिटेल्ड वीडियो, फिलहाल मैंने आपको ये दिखा दिया। अब इसकी खास बात और क्या है, आप चाहो तो गाइज इसमें यहां पर आप देख रहे हो, यहां पर एक लैन केबल भी है, तो यहां केबल लगा सकते हो, उससे आपकी फाइल एक्सेस और फास्ट हो जाएगी। Because आपको पता है कि जो वायर के थ्रू डेटा जाता है वो वायरलेस के कंपैरिजन में ज्यादा फास्ट जाता है, रिलायबल होता है। आप चाहें तो इस हार्ड डिस्क के जरिए, जो ये माई बुक की जो आप दिख रही है ना डब्ल्यू डी की, इसकी जगह आप एक एस एस डी इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आपकी फाइल शेयरिंग और फास्ट हो जाएगी। ध्यान दें कि एस एस डी थोड़ी सी महंगी होती है, ये ये भाई। अब मैं यहां पर इसको कंप्लीटली वायरलेस बना सकता हूं, because यहां पर जो ये है ये ट्वेल्व वोल्ट है, इसको मैं बैटरी पावर कर सकता हूं। और यहां पर ये एक अडेप्टर से आ रही है, मतलब एक चार्जर से आ रही है, सो यहां पर मैं एक पावर बैंक लगा सकता हूं। सो कुल मिलाकर कहें तो ये एक बिल्कुल पोर्टेबल, बिल्कुल आप इसको कहीं भी लेके चले जाइए सर्वर को और ये बिल्कुल काम करता रहेगा। ये बिल्कुल दिखा रहा है, बिल्कुल स्टेटस वगैरह सब दिखा रहा है अच्छे से। इसकी आईपी एड्रेस क्या है, एफटीपी वगैरह आप कर सकते हो और आराम से इसको एक्सेस कर सकते हो। इसकी कॉन्फ़िगरेशन भी कर सकते हो आप, इसका पैनल पूरा खुल जाता है ओपन मीडिया वॉल्ट का। सो गाइस, कैसी लगी मुझे वीडियोस, लाइक करें, वीडियो को सब्सक्राइब करें और ऐसी इंजीनियरिंग वाली वीडियो के लिए दोस्तों अलग अलग तरह के जुगाड़ सागर भाई लेके आते रहेंगे। ये तो सागर टेक शो का एपिसोड, और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज हैं। मैं मिलता हूं आपसे अब Cyber Sagar वाले चैनल पर इसकी पूरी डिटेल वीडियो के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए मेरे चैनल को। Thank you so much and good bye.